नमस्कार, अब हम लोग डिस्कस करेंगे LIVER के बारे में। LIVER और उसके बाद हेपेटोबिलियरी ट्री के बारे में डिस्कस करेंगे। LIVER के बारे में जल्दी जल्दी हम बात करेंगे। अगर किसी को डिटेल में पढ़ना है तो सर्जिकल एनाटॉमी ऑफ LIVER हमने सर्जरी में डिस्कस किया है, वहां पर इस पर बहुत ही विस्तार से बात हुई है। यहां पर बस इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पर चर्चा हुआ है। Five to six part, five by six part इसका राइट साइड में, one by six part anatomically देखने पर, अ, लेफ्ट साइड में होता है। स्टमक आप जानते ही हैं। फिर यहाँ पर है, अ, स्टमक से आगे ड्यूडेनम, ड्यूडेनम आप देख सकते हैं, और यहीं पर होता है पैंक्रियाज। ये सारे के सारे स्ट्रक्चर्स आपको पता हैं। और LIVER से जो बाइल प्रोड्यूस होता है वो हेपेटिक डक्ट के द्वारा, right and left hepatic duct के बाद, अ, common hepatic duct, common hepatic duct फिर सिस्टिक डक्ट के साथ जुड़ता है। आप समझ सकते हैं ना, GALL BLADDER वाला सिस्टिक डक्ट, फिर common hepatic duct, cystic duct आपस में मिलकर के कॉमन बाइल डक्ट बना लेते हैं। ये सारी चीजें आपको जानकारी में हैं। और common bile duct pancreatic duct के साथ जुड़ करके, अ, आगे कम, कंबाइन एक नॉर्मल रास्ते से जा करके आगे खुलता है ड्यूडेनम में एम्पुला ऑफ वेटर के द्वारा। इसीलिए right hepatic duct, left common hepatic duct, फिर सिस्टिक डक्ट, ये सारी चीजें पहले हम सर्जरी में डिस्कस कर चुके हैं, बहुत ज्यादा इस पर बात नहीं करेंगे। ये सेकंड पार्ट ऑफ ड्यूडेनम में जाकर के इनका कॉमन जो ओपनिंग है एम्पुला ऑफ वेटर के द्वारा, जो बोथ बाइल और पैंक्रियाटिक दोनों ही सिक्रीशंस को एक साथ यहाँ पर ट्रेवल करने का एक रास्ता है। तो ampulla of Vater bile juice और पैंक्रियाटिक जूस दोनों को ही एक साथ, अ, यहाँ पहुंचाएगा, उसे कंट्रोल करता है एम्पुला ऑफ वेटर। अब सवाल यह है कि, अ, जो ड्यूडेनल पैपिला है वो क्या होते हैं, तो इसके बारे में सर्जरी में हम लोगों ने बात किया है, इसको पूरी तरह डिटेल में समझाया भी है। माइनर ड्यूडेनल पैपिला कैसे बना और मेजर ड्यूडेनल पैपिला कैसे बना, इसकी पूरी की पूरी कहानी हम, अ, सर्जरी में डिस्कस करते हैं। यहां पर मेजर ड्यूडेनल पैपिला आप देख सकते हैं, इसी मेन रास्ते से बाइल और पैंक्रियाटिक जूस सबसे ज्यादा पास करते हैं। आप देखें एम्पुला ऑफ वेटर यहां दिखाया गया है, इसको गार्ड करने के लिए यहां पर स्फिंक्टर ऑफ ओडाई होती है, स्फिंक्टर ऑफ ओडाई। यहां देखिए एम्पुला ऑफ वेटर और यह मेजर ड्यूडेनल पैपिला वाला पार्ट, अब देखिए मेजर ड्यूडेनल पैपिला वाला पार्ट, एम्पुला ऑफ वेटर और यहां पर स्फिंक्टर ऑफ ओडाई, फिर माइनर ड्यूडेनल पैपिला, ये कैसे बनते हैं उन सारी चीजों के बारे में हम बाद में डिस्कस, मीन सर्जरी का जो हम टॉपिक बाइल डक्ट का, अ, हिस्टोलॉजिकल, अ, और एनाटॉमिकल जो रिलेशंस का पार्ट है वहां पर हम सर्जरी में इसको डिस्कस किए हैं। क्यों बना ये मेजर ड्यूडेनल पैपिला, कैसे बना, इसको हमने, अ, पैंक्रियाज के डेवलपमेंट्स के लेवल पर समझाने का प्रयास किया था। मेजर ड्यूडेनल पैपिला की लेंथ कितनी है वो सारी चीजें पूछी जाती हैं। माइनर ड्यूडेनल पैपिला की लेंथ कितनी है, तो इनकी डिस्टेंस कहाँ पर मिलती है वो भी सारी चीजें पता होनी चाहिए। आप देखें माइनर ड्यूडेनल पैपिला पाइलोरस से 6 टू 8 सेंटीमीटर की दूरी पर होता है, जबकि मेजर ड्यूडेनल पैपिला या 8 टू 10 सेंटीमीटर की डिस्टेंस पर होता है। तो आप समझ सकते हैं ना, पाइलोरस है आगे, स्टमक का पार्ट पाइलोरस, पाइलोरस से minor duodenal papilla 6 to 8 centimetre पर, मेजर ड्यूडेनल पैपिला थोड़ा और दूर होगा, पाइलोरस से 8 टू 10 सेंटीमीटर की दूरी पर होता है। ये दोनों ही पॉइंट्स एनाटॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इसके साथ ही साथ ये पूरा का पूरा जो एनाटॉमी है, आपको मैं बता दूं, पैंक्रियाज का जो सर्जिकल एनाटॉमी है, GALL BLADDER की जो सर्जिकल एनाटॉमी है, LIVER की जो सर्जिकल एनाटॉमी है, वहां पर हम लोगों ने डिस्कस किया है। वहां पर मैंने आपको बताया है minor duodenal papilla actually accessory pancreatic duct की ओपनिंग के बारे में जानकारी देता है। वहीं पर हम लोगों ने कैलॉट्स ट्रायंगल के बारे में डिस्कस किया था। कैलॉट्स ट्रायंगल कैसे बनता है और इसका क्या इंपॉर्टेंस है, बहुत डिटेल में वहां पर बात हुई थी। कैलॉट्स ट्रायंगल, यहाँ स्फिंक्टर ऑफ ओडाई, वो सारी चीजें कैसे कहां पर होती हैं, कैलॉट्स ट्रायंगल, सिस्टिक डक्ट क्या होता है, स्फिंक्टर ऑफ ओडाई कहां पर पाया जाता है, उन सारी चीजों को हमने सर्जिकल एनाटॉमी में डिस्कस किया है, इसलिए यहां पर हम उसके बारे में बहुत ज्यादा बात नहीं करेंगे। LIVER को थोड़ा सा हम डिस्कस कर लें। चलिए थोड़ी सी LIVER के बारे में बात कर लेते हैं। LIVER हालांकि एनाटॉमी इसकी बहुत डिटेल में हमने सर्जरी में ही डिस्कस किया है, लेकिन फिर भी बात कर लेते हैं LIVER के बारे में। LIVER जिसका वेट 1.5 केजी या 1500 ग्राम के आसपास होता है, इसमें दो लोब होते हैं। बाहर से देखने पर फाइव बाई सिक्स इसका आ, आप देख आ, देख पाएंगे, फाइव बाई सिक्स राइट लोब होता है, वन बाई सिक्स इसका लेफ्ट लोब होता है। आ, जो राइट लोब होता है उसमें दो एडिशनल लोब्स। अब ये क्या इसका फाइनल डिटेल्स है उसको हम पहले ही चर्चा कर चुके हैं। काउडेट और क्वाड्रेट लोब क्या होते हैं, एंटीरियरली और पोस्टीरियरली इनकी प्रेजेंस होती है, वो सारी चीजें हम पहले ही चर्चा कर चुके हैं। एक LIVER के भीतर का हिस्टोलॉजिकल स्ट्रक्चर देखने की कोशिश करें तो यहां पर देखिए कुछ इस तरीके से LIVER की हिस्टोलॉजिकल स्ट्रक्चर हमें देखने को मिलती है। एक बार थोड़ा सा ओरिएंटेशन बनाने की कोशिश करें तो आप देखिए पोर्टल ट्रायड में हेपेटिक आर्टरी, हेपेटिक वेन और बाइल डक्ट होता है। हालांकि एक चीज यहां छोड़ दी जाती है जो लिम्फेटिक डक्ट है। तो पोर्टल ट्रायड में ये चीजें होती हैं। वेन्स का जो सिस्टम होता है और बाइल का जो सिस्टम होता है, दोनों में ट्रेवलिंग पार्ट बिल्कुल अलग होते हैं। इसका फाइनल डिटेल समझने से पहले एक बार ओवरव्यू ले लेते हैं। देखिए राइट और लेफ्ट दोनों ही साइड के LIVER के लोब्स दिखाए गए हैं। फाइव बाई सिक्स आप देख सकते हैं राइट साइड का है, one by six left side का है। जब हम इसके हिस्टोलॉजिकल लेवल पर देखने की कोशिश करते हैं तो ये आप देख सकते हैं, ये ग्लिसन्स कैप्सूल से एक कवर्ड एक पूरा इसका पार्ट आप देख पा रहे हैं। इसमें ये है पोर्टल ट्रायड जिसके बारे में मैं आपको बता रहा था। इसमें portal hepatic artery, portal vein और बाइल डक्ट होता है। बाइल का रास्ता आप देखिए ग्रीन ग्रीन कलर से दिखाया गया ना, आप इसमें देखेंगे बाइल, अभी मैं एक और इमेज लूँगा तो और अच्छे से समझ पाएँगे। बाइल इस ओर आकर के यहाँ पर जा रहा होता है, बाइल इस ओर आ रहा होता है, जबकि पोर्टल वेन आप देख सकते हैं ये उल्टी डायरेक्शन में सेंट्रल वेन्स की ओर जा रहा होता है, सेंट्रल वेन्स की ओर जा रहा होता है। पोर्टल वेन आगे ये ट्रेवल करते हुए सेंट्रल वेन की ओर, जबकि बाइल इस ओर आ रहा है। यहाँ पर बाइल डक्ट दिखाया गया है। आप यहीं साइनोसॉइड्स के बारे में देख सकते हैं। जिस साइनोसॉइड्स को मैं यहाँ पर दिखा रहा था, जो साइनोसॉइड्स मैं आपको बता रहा था, ये देखिए, ये पोर्टल वेन्स के फाइनल ब्रांचेज, ये देखिए साइनोसॉइड्स के द्वारा, ये देखिए ना साइनोसॉइड्स हैं, इन साइनोसॉइड्स के द्वारा ये सेंट्रल वेन तक पहुँच रहा है। समझ रहे हैं आप, ये कहाँ तक पहुँच रहा है? सेंट्रल वेन तक पहुँच रहा है। और इसी के बगल में हिपैटोसाइट्स हैं। ये हिपैटोसाइट्स बड़ा ही एक्टिवली वर्क करते हैं, ये बाइल की सिंथेसिस करते हैं बाइल कैनालिकुलाई, कैनालिकुलाई के द्वारा। ये देखिए बाइल को इधर की ओर भेज रहे हैं, कहां पर? पोर्टल ट्रायाड की ओर भेज रहे हैं, पोर्टल ट्रायाड की ओर भेज रहे हैं। हिपैटोसाइट्स हैं ये। और यहां पर देखिए, यहां पर आ, ये है साइनोसॉइड्स। साइनोसॉइड्स के साइड पर ही आप देख रहे हैं कुफ्फर सेल्स की प्रेजेंस। किसकी? कुफ्फर सेल्स की प्रेजेंस। सब कुछ लॉजिकल है। कुफ्फर सेल्स की प्रेजेंस क्यों है? क्योंकि साइनोसॉइड्स में जो, जो ब्लड फ्लो कर रहा है वो एक्चुअल में पोर्टल वेन की ब्लड सप्लाई है, जिसके साथ फूड होगा, कुछ हार्मफुल सब्सटेंसेस भी आ सकते हैं इंटेस्टाइन से एब्जॉर्ब होकर के। उनको मारने के लिए, उनको किल करने के लिए यहाँ कुफ्फर सेल्स होती हैं। तो इस तरीके से ये जो इसमें फूड, फूड वाले कंटेंट होंगे वो यहाँ पर हिपेटोसाइट्स के द्वारा ले लिए जाएंगे। कोई हार्मफुल चीज होगी तो कुफ्फर सेल्स उन्हें डैमेज कर देंगे और धीरे धीरे करके ये ब्लड आगे की ओर बहता हुआ सेंट्रल वेन में जाकर के मिल जाता है, खुल जाता है। आप यहां पर देख सकते हैं थोड़ा सा एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज कि जो ब्लड सप्लाई होती है LIVER को, वो मैक्सिमम पोर्टल वेन से होती है, थोड़ी सी हिपैटिक आर्टरी से होती है। देखिए ना, ये ब्लड सप्लाई थोड़ी सी हिपैटिक आर्टरी से भी हो रही है। अब यहां पर ये सारी की सारी चीजें जो भी यूजफुल चीजें होंगी वो ले ली जाएंगी, लेकिन बीच में एक स्पेस ऑफ डिस्से होता है। आप देखिए ना, स्पेस ऑफ डिस्से, ताकि हिपैटोसाइट्स को साइनोसाइट से अलग करने के लिए स्पेस ऑफ डिस्से होता है। आप समझ सकते हैं बॉडी का स्पेशल मैकेनिज्म है, स्पेशल कुछ इस तरीके का डिवाइस बनाने की कोशिश की गई ताकि हार्मफुल चीजों को कम से कम दूर रखा जा सके। ठीक है, अब यहां पर जो भी आ, जो भी यहाँ से वापस चीजें लेकर के आनी होंगी वो लिम्फेटिक्स के द्वारा, लिम्फेटिक डक्ट के द्वारा आगे भेज दी जाती हैं। तो आप देख सकते हैं ब्लड की सप्लाई इधर की ओर हो रही है, बाइल इधर आ रहा है, लिम्फेटिक्स इधर की ओर, लिम्फेटिक डक्ट्स की ओर लौट रहे हैं। तो एक स्पेस हमने देखा साइनोसॉइडल लाइंस और हिपेटोसाइट्स के लाइनिंग के बीच में, जिसे पेरी साइनोसॉइडल स्पेस या स्पेस ऑफ डिस्से हम लोगों ने कहा था, स्पेस ऑफ डिस्से हम लोगों ने कहा था। माइक्रोविलाई, हेपेटोसाइट्स की माइक्रोविलाई इसके स्पेस को कवर करते हैं। आप देखिए यहाँ पर माइक्रोविलाई होती है। यहीं पर कुफर सेल्स के बारे में मैंने बताया था, टाइप थ्री कोलेजन ये इसके लाइनिंग सेल्स को सपोर्ट करने के लिए यहाँ पर लेयर्स के रूप में होते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये है हेपेटोसाइट्स, ये देखिए साइनोसॉइड्स का ल्यूमेन है, कुफर सेल्स यहाँ पर पाई जा रही हैं, ये हिपेटोसाइट्स हैं जो बाइल बना करके भेजेंगे। तो इस तरीके का कुछ अरेंजमेंट होता है। यहीं पर लाइनिंग के रूप में आ, आप देखिए ना, ये साइनोसॉइड्स हैं, ये हिपेटोसाइट्स है, ये स्पेस ऑफ डिस्से है। यहाँ पर डेंड्राइटिक सेल्स होंगे, कुफर सेल्स होंगे और भी स्टिलेट सेल्स होंगे, कई अलग-अलग तरीके के सेल्स यहाँ पर पाए जाते हैं। तो साइनोसॉइड्स, हेपेटोसाइट्स, इन सारी चीजों को देखा हम लोगों ने। हमने कॉर्ड्स ऑफ बिलरॉथ्स या कॉर्ड्स ऑफ बिलरॉथ के बारे में हम लोगों ने स्प्लीन में पढ़ा था। यहाँ पर sinusoids, space of Disse, Kupffer cell, stellate cells, उन सारी चीजों के अरेंजमेंट के बारे में थोड़ा-थोड़ा पता होना चाहिए। मैंने आपको बताया था ब्लड सप्लाई, मैक्सिमम जो ब्लड सप्लाई 80% तक वो पोर्टल आर्ट, पोर्टल वेन के द्वारा होता है, 20% हेपेटिक आर्टरी के द्वारा होता है। मैक्सिमम ब्लड सप्लाई यहाँ पर 80% तक पोर्टल वेन के, पोर्टल वेन के द्वारा होता है, 20% हेपेटिक आर्टरी के द्वारा। नेक्स्ट GALL BLADDER के पार्ट्स के बारे में बात करें तो GALL BLADDER की एनाटॉमी भी हम सर्जरी में ज्यादा डिटेल में चर्चा में लिए हैं। यहां पर बस मोटे तौर पर बता दें, इसके फंडस, बॉडी, नेक और एक छोटा सा पाउच लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसे हार्टमान्स पाउच कहते हैं, वो चीज है। टिप ऑफ GALL BLADDER हमें कहां पर देखने को मिलता है? Tip of gall bladder right ninth costochondral junction पर मिलता है, वहां पर इसकी टिप हमें आ, मिलती है और यह इंस्पायरेशन के समय पाल्पेबल होता है। सिस्टिक डक्ट देख लें, फिर ये कॉस्टोकॉन्ड्रल जंक्शन जो कि राइट नाइन्थ कॉस्टोकॉन्ड्रल जंक्शन पर इसका जो टिप होता है वो इंस्पिरेशन के समय पाल्पेबल होता है।